खाब गुनते रहो में चुनाते रहो बिस्मिल्ला रख्मानी रहीम नाज़ीने कराम असलाम अलेकुम आप देख रहे हैं अवाजी पाकिस्तान अब्दलबासित के साथ नाज़ीन पिछले कई दिनों से खास तौर पे पांच औरगस्स से जब से भारत ने जमू और कश्मीर के मामले में जो उसका स्पेशल स्टाइटस था वो छीन लिया और जमू और कश्मीर की जो मखबूजा रियास्त थी उसको दो हिस्सों में तक्सीम कर दिया यूनिन टेरि कर चुके हैं कि भारत वो जो मखबूजा बहां ठा रहा है मखबूजा जमूर कश्मीर में वहां से तवज्जों हटाने के लिए यकीनन कुछ ऐसा फॉल्स स्लैग उपरेशन करेगा जो उसके लिए एक बेसिस बनेगा कि पाकिस्सान के खिलाफ कोई एक्शन लिया जाए औ अब ये फॉल्स लैग उपरेशन होता क्या है भारत का क्योंकि ये कोई पहली दफा अगर हुआ तो पहली दफा नहीं होगा इससे पहले भी बहुत से फॉल्स लैग उपरेशन हुए पाकिसान और भारत के दर्मियान कशीती भड़ी एक बार तो जो हमारी फोजन थी वहाम ने सामने भी आ गई तो फॉल्स लैग उपरेशन होता बन्यादी तोर पे क्या है इसके महरकात क्या होते हैं अबजेक्टिव्स क्या होते हैं तो इन तमाम चीजों के बारे में हम सोची रहे थे कि थोड़ा बहुत इसके मज़ीद काम करें तो हमारी खुश खिसमती ये है क डॉक्टर जुनेद एहमद हमारी मदद के लिए आ जाते हैं आपको याद होगा कि कुछ हरसा पहले हमने इनको दावत दी थी और इनकी किताब जो थी मिस्ट एक्स्प्लोडेट जो बंगलादेश या धाका के हवाले से मश्रकी पागिस्तान के हवाले से जो फॉल्स नोश को डॉक्टर साब ने बड़ी सब्रदस तरीक हैस उसको पेश किया तो हमने वो भी डिसकॉशन की थी कुछ एक दो माह पहले की बात है तो अब हम ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बारे में पूरी कौम अक्सर लोगों को मालूम ही नहीं के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन होत अब आफिशरी लाउंच नहीं हुई लेकिन मैंने इन से खास तोर पे दर्खास की कि अगर हम लाउंच से पहले अगर ये तश्रीफ लाज सके हमारे स्टूडियो न्यूस वन में ताकि हम जरा इस किताब तो चले ही है एक बहुत जबरदस्त काम हुआ है पाकिस्तान की ता साले से खास तोर पे जो इसमें साथ आठ फॉर्स लैग ऑपरेशन की तफसीलाद बताई गई हैं वो डॉक्टर साहब की जबानी सुने और चीदा चीदा जो जो इश्यूस हैं या जो एस्पेक्ट्स हैं उस पे बाहत करें तो डॉक्टर साहब तेंक यू वरी मॉच चैज प्लेजर तो हैब यू और आवाद पाकिस्टान बाई साथ आपका बहुत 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 शुक्रिया आप याद फरमाते हैं तो मेरा सबसे पहले सवाद तो यह होगा अपने नाजरीन की सहुलत करें और अपनी सहुलत के लिए कि फॉर्स लैग ऑपरेशन होता क्या है पहल कि यह बाकी और नेवल सिस्टम तो था नहीं कम्यूनिकेशन का तो आप जहाज के पर जहंडा लगा होता है उसकी बेसिस पर डिटर्मिन किया जाता था कि यह जहाज किसी किसी दोस मुल्क का है या यह कोई पारेट है यह कौन है अच्छा अब यह हुआ कि मैं जंग हो रही ही बरतानिया के जंडा लगाया फॉल्स लैग हुआ और मैं बरतानिया के नेवल फ्लीट के पास पहुँचिया और उसके पास पास पांच के मैंने जाके फारिंग की तो यानि कि मैंने गलत जंडा लगा कर अपने आपको अपने आपको सही थावित किया और जाके मैंने एन तो हिंदोस्तान ने इसको 1971 में किया था और उसमें गंगा एक उनका पराना जहास था जो के डी कमिशन भी हो गया था और मश्रकी पाकिस्तान में हालात खराब से खराबतर होते चले जा रहे थे और ये जरूरी था कि मगर्बी पाकिस्तान और मश्रकी पाकिस्तान के रहबाबित को मजीद तोड़ दिया जाए उसको एक हजार सा एक हजार मील का फासला तो था और ये कि कुछ इसको भी मजीद दिकत कलब्स कर दिया जाए तो इसलिए उन्होंने किया ये कि एक पराना इनका फोकर फ्रेंडशिप जहाद पड़ा था जो 1966 में ही मौटबॉल हो गया था उसको उन्होंने तयार किया और उसने एक फ्लाइट आखरी भरी जो किसी नगर से लहुर आया इसके अंदर जो पैसेंजर बैटे थे वो भी इंडियन आफिसर्स इंडियन मिलिटरी आफिसर्स थे और उनकी वीवियां थी और उनसे कहा कि तुम जाओ अच्छा और ये जहाद पार्क पार्क्सक्राइट लाहर में लैंड हुआ और लाहर में लैंड होके इसके जो दो हाईजैकर्स थे एक अश्रफ बाट अवाश्रिम कुरेशी इन दोनों ने ये कहा कि जी हम तो भुटो साब से निगोशेट करेंगे हालां कि जै अच्छा रिटिकल असाइलम भी दे दिया और पैसिंजर्स को छोड़ दिया गया जब पैसिंजर जब छूट गए तो इन्होंने जहाद उड़ाया और इंडिया ने इसको ये कहा कि ये तो पाकिस्तानी थे और ये तो किश्मीरी मुजाहिदीन थे और ये किया और ये पाक जाते थे, स्री लंका, और कॉलम्बो का भी हाल बहुत खराब था तो पहले हम पैट्रोल भेजा करते थे, फिर वहां से पैट्रोल लेते थे और फिर पाकिस्तान जाया करते थे। इसकी फाल फ्लैग केंदर क्या मज़दार बाते हैं सब्सक्राइसर्ट इन दोनों थे आसि पूरी भी कर ली अच्छा ये दोनों इंडियन बॉर्डर सेक्यूरिटी फोर्स के मुलागिन थे और इनके पास गन भी जो थी वो भी ट्वाइगन थी जी और इन्नों ने यहां से अपनी अपनी अब इस कहानी से तो यह पता चला ना है कि 71 में यह वाकिया होता है तो यह किस से ही रहा है भारत के हवाले से पाकिस्तान को लेकर अरंडिती रॉइ जो के खुध हिंडोसान में एक राइटर बचारा नाम है थी और बहुत ही खुबसूरत बात करें के कॉंग्रस जो रात को छुप किगया करती थी वह बी जे पी दिन के अजाले में करती है इन दोनों मे कोई फरक नहीं है, इनकी थिंकिंग भी वही है, अप्रोच भी वही है, अच्छा, फैस्ट फॉवर्ड, क्यूंकि थोड़ा सा जो दिल्चस्पी नाज़ीन के लिए, अब चीक है, 71 में हो गया, इस पाकिस्तान भी अलग हो गया, बदकिस्मती के साथ, कुछ हमारी अपनी खल आईए, कि 9-11 के बाद भारत का मकसद क्या था, जितने भी फॉल्स लैग आपरेशन्स हुए, पार्लिमेंट से लेकर, पार्लिमेंट पे हमले से लेकर पुलवामत, इनका बुझाती मकसद क्या रहा भारत का, भारत का जो शुरू से मकसद 1948 से चल रहा है, वो किसी तरीके से पाकिस्तान को डिसमेंबर करना है, और वो उसमें 50 परसेंट तो कामियाब हो गए थे, 1901 में, मगर ये उनका अन्फिनिश्ट एजेंडा है, जो मुसलसल चल रहा है, 9-11 के बाद जबके सारी दुनिया में उसका बहुत बड़ा असर था, तो हिंदोस्तान में उस दमान में क पोटा का, विच इस दिप्रेवेंशन ऑफ तर्यरियर सेक्ट, अच्छा उसके अंदर वो आपको याद होगा कि उसके अंदर फॉज को और पुलीस को, ऐसी फुल पावर्स हैं कि उनसे कोई सवाल ही पुचा नहीं जाता, पोटा ने पास होना था, तो टोटली ड्रेकोनिय चाँ आप इस काम को पास कराने के लिए जूरी था कि परलिमेट को हिला दिया जाए, और पारलिमेंट रिङनक के लिए अब कितना भूड़ा तरिका कि पांच बंदे एक अंबेसिडर कार में, जो कि इनतहरे पुराणी स्वडरानी सी कारी होती है इंडिया में, उसमें वो पाकिस्तान गाड़ी आती है जिसमें वो पांच बंदे बैटें चार टेरिरिस्ट और एक ड्राइवर और ये उनकी गाड़ी के साथ एक्जिडेंट होता है उस के साथ तो रोक दिया जाता है ये बाहर निकलते हैं फारिंग करने शूप कर देते हैं इन सब चारों को मार दिय जाता है और इनमीनवाइल ड्राइवर साथ गाड़ी लेके चले जाते हैं उनको कभी बाद में ढूंडा ही नहीं गया और अभी ये सब कुछ हो गया है सारे लोग मर चुके हैं और इन्होंने उसी वक्त अनौन्स कर दिया कि ये तो पाकिस्तानी थे टेरिस्ट अब मेरी ग ताफियां कहता हूं 55 से खारा हूं मगर उसके लिए लिक खा तो नहीं होता मगर भाराण ने उन्हें टाफिय के रैपर भी चुपाये थे अच्छा और उसके बाद पाकिस्तान ने उसको क्वेश्चन भी नहीं किया और सारी दुनिया ने मान लिया कि इस किसम के तो यार ज इसको मुशरव सहाब ने कभी सीरेस्ली टेक अप नहीं किया कि भाई तो मुझे साबित तो करो यह कैसे हुआ और यह कैसे तो ने डिटर्मेंट किया पाकिस्तानी चैड कि मुशरव सहाब तो मिलिटरी के आदमी से आर्मी चीफ थे को यह को यह इंदाज़ा नहीं था किस वाली शायद बात हो चुकी थी तो उन्होंने इस मामले को कभी नहीं उठाया, अचा इसमें उन्होंने करा किया, कि दो साल बाद एक बंदे को पकड़ा, उसका नाम में अफजल गुरू, और उसके ओपर 13 साल केस चला, अचा एक बड़ी खुबसूरत बात, जो इन सारे फॉ मरते हैं, वो हमेशा लोवर कास्ट हिंदू होते हैं या मसलमान होते हैं, कोई हाइपर फाइल बंदा नहीं मरता है, आज तक कभी कोई हाइपर, नहीं अपर क्लास भी नहीं मरता, अपर क्लास भी नहीं मरता, अपर हाइपर क्लास तो बहुत बड़ी बात है, कोई जनस्त भ आई बाल करती नहीं और आप से एक और बात बता हूं कि मुझे जमशेद मारकर साहब से हमारे वाज़ साहब की बहुत दोसी थी तो वो पाक्स्तान के अमबैज़र रहे थे तो मैं एक दिन उनके पास गया कि अंकल मझे ये बताई ये कि ये फोजें कब तक किसी तरह आई बाल करती रहेंगी तो कि ये बैटे ये दो मेने में खत्म हो जाएगी तो कि आपको किसा बता जला तो कि तुम ने आज सुबा तस्वीर देखी ये ये बाज़ पाई साथ लैपटाप उठा गया उन्हें खोला तो इसको आँको वाजपाई कि आँको बढ़ा किया आइसी तो कि देखो नदर आ रहा है एक में से तो आँसु निकल चिका है दूसरे से निकलने वारा है तो मैंने का सर ये क्या हुआ आप क्या है कि इसको बड़ी डांट पड़ी है और इसको इसने पुटिन ने ये कहा है कि तुम से यार पांच हजार हम से चेचनिया में नहीं सिंबल रहे तुम से पांच हजार कश्मीर में नहीं सिंबलते हैं तुम किस के साथ पका बाले हो चले एक मुक्तसर सबफ़ा लेते हैं कमर्शा सा कहा जा रहा है नाजरी एक मु नारीन दुबारा खुश्यामदीद अज़ेट और सब एक दोच चीज़ है पाकिसान को मेलाइन करना लेकिन हमने ये भी देखा कि पिछले 10-20 सालों में जो कश्मीरियों की रिजिस्टन्स है उसमें भी बहुत जान पैदा हुई है और अबिस्ली सिर्फ पाकिसान को मेलाइन करने की बात भी नहीं थी जो पूरी कश्मीर की जद्व जहद है उसको भी देश्टगर्दी के साथ मत्थी करने का एक अज़ेक्टिव था तो ये भी साथ में साथ साथ ही चल रहा था कि पाकिसान एक देश्टगर्द मुल्क है देश्टगर्दों को पनाएं देता है और कश्मीर में देश्टगर्दी करवाता है तो ये अब्जेक्टिव भी साथ साथ चल रहा है और अफ़ानिस्तान में भी दैश्ट गर्दी जो हो रही है पाकिस्तान की वज़े से हो रही है अकानी नेटवर्क को हम सपोर्ट करते हैं तेलवान को हम सपोर्ट करते हैं अच्छा अब ये जो है आगे हम आते हैं तो फिर हमें गोद्रा का नजर आता है फिर गुजरात का मैसे कर भी हमें नजर आता है क्योंकि टाइम हमारे पास मुक्तसर है मैं चाहता हूँ कि हम जरा समझोता पे पहले आ जाते हैं क्योंकि गोद्रा और समझोता का भाराल तालोग तो आप इसमें बनता है लेकिन समझोता में जो कुछ इनोंने किया ति क्योंकि उसके बाद हमार्ट कारकड़े कर जो फिर मंबई में हलाक होना है 2008 में बड़ा सारे इसमें आप इसमें लिंकिजिजिस हैं तो इसमें हमारे नाजीर वे पहले एक विल्ड लगा के यह लिए नौट मुर्डें में जो जो जले ते यह वह उसी खिसम का वाक्या हुआ था जैसे अभी तेस गाम में हुआ है यह अंदर ही खाना पका रहे थे और जिसकी विए से आग लगी थी बोगी अंदर से जली थी अच्छा और उसके बाद इन्हों ने और यह लोग बाबरी मस्जद से आ रहे थे यह उसकी जात्रा कर के आ रहे थे ब्रोकन डाउन बाबरी यह फबरी दो हजार 22 की बात है 2002 अपरैल के मार्च अपरैल की बात है अच्छा तो इनकी लाशों को उठाके जनादे की शकल में वहां गुदड़ा से गुजरात लाया गया और सारे रास्ते में लोगों को भड़काया गया अच्छा जब मोदी साहब में ये काम गुजरात में किया था एस तेसी मिनिस्टर उन्होंने पुलीस को भी काबू कर लिया था, intelligence agencies को भी काबू कर लिया था और courts को भी काबू कर लिया था, तो लहाजा किसी ने कोई बात ही नहीं की और असानी से वो काम कर सके जो उन्होंने किया figures are five to eight thousand killed, plus many houses, hundreds of thousands of houses destroyed, families destroyed मैं जो बात आपके सिद्में मेर्स करना चाहता हूँ, ये एक बड़ा जबर्दस मौका था कि this man should have been identified, और इसको अमरीका ने बारा साल वीजा नहीं दिया, इसको बरतानिया ने भी वीजा नहीं दिया, ये बहुत से मौमालक ने वीजा नहीं दिया, ये यॉरप के भी मौमालक में में, कैनड़ा नहीं वीजा नहीं दिया, वाइ, because of his terrorist tax, बुचर और गुजरात के ल नहीं थी, 2002 की बात हुई, अच्छा आप उस वाद की बात करें, मैं तो 2002 की बात कर रहा हूं, कि और जी, क्योंकि ये मामला तो चल रहा था ना, तो, कि आप International Court of Justice में ले जाते, और इसको और इंडिया को उस वाद भी खोल देते, के ये terrorist है, देखो, इतने सारे मुल्क भी क समझाता का तो इन्हों ने प्लान डिट सो ब्यूटुफली, और उसके अंदर उसके अंदर उनके फाज के करनलें भी, करनल परोहित ने भी बड़ा रोल प्ले किया, ट्रेन के अंदर एक्स्प्लोसिज लगाए गए, और एक्स्प्लोसिज लगा कर उसको जलाया गया, और अब्स्प्तानी शहीं भी जी, हाँ, यूर राइट, और बागी जखमी हुए थे, तो और उसके बाद, उसकी इन्वेस्टिगेशन्स हुई, और इन्वेस्टिगेशन्स के अंदर ये बाद थाबित हो गई, कि ये एक्स्टोजिज उस कहां से आये थे, इसमें किसने पार् करकते इन्होंने की थी, ये सब चीजें खुल के आगई थी, और क्योंकि उसी से रिलेटेट उसी जमाने में और भी इंसिदेंट्स हुए थे, इंडिया में, और वो एक साहब पे हैमन्त कारकरे, जो पुलीस ऑपसर, और ये मामला उसने कोर्ट में भी पहुचा ती, जो मह जासे करनल परोहित को फांची की सजा हो गई थी, बाकि एवरिबडी वस कन्विटिटिट, फॉर पीपल वस कन्विटिटिट, इन्होंने फिर देंडे में शूर तो किल हमन्त कारकरे, एक किताब है, वो किल कारकरे, एक मुसलमान उसर है, मुश्रिफ की, ऐसे मुश्रिफ, उन्होंने लिखी, और ये फिर 28 नॉइंबर 2008 कोई ड्रामा रचाया गया, जो के मुंबई में हुआ, जो मुंबई में हुआ, और मुंबई के जो अटैक्स थे, वो बेसिकली थे कि किसी तरीके से हमन्त कारकरे, और उनकी पूरी टीम को फारिख कर दिया जाए, और सारा एक ये जर्मन जू, जू जू है, और उनकी नौसो सतर सवी की किताब है, बलके हम खुद भी बताते रहे हैं, डॉक्टर साथ अपने नाज़ीन को, कि जब ये वाकिया हुआ दो हजार आठ में, उसके बाद, दो हजार दस से लेकर, हमारे जो जूडिशल कमिशन है, भारत ने ह जा सके, लोगो कसे मिल सके, फिर कसाब सभी मिलने नहीं दिया गया, और पिर कसाब को जल्दी फारे कर दिया गया, हैंक कर दिया गया, 2021 अजीव मज़़ के खेज बाद थी फॉर्स लाइग ऑपरेशन तो था ही पाकिस्तान का जो रियाक्शन हमेशा राई है फॉर्स लाइग ऑपरेशन के जिमने वो क्या होता था आफ ते कफ जो हम रियाक्शन देते रहे हैं दो-ती चीज़ें हम करते रहे हैं पता ही है हमाने नाजरीन को यह तो वी वेरी अपॉलोजेटिक वी अलवेज़ गात रूजेटिक एंद वी एक्षिली वेंट वी अपीजमेंट जबके जो सबसे बड़ी मिसाल है वो तो यूसर रजागिलानी सहाब की है जब उन्होंने मंबई अटैक्स के बाद ये कह दिया कि मैं अपने डी जी आए साई को भिजवा रहा हूँ कोई बात है अट्री स्टार जेनरल बिंग सेंट देर वो उसको पकड़के बिठा लें कुछ भी कहलवा लें और उसके सर पे कुछ भी लगा दें हैंब सेंगाशी है अटनली इस हमारी मीडिया ने अजमलका साब को ढून लिया था उसके गाउं को भी ढून लिया था वालत को भी ढून लिया था विच वाज इन 2000 2018 क्लरिफाइज के रिभी के और लिए बिन इंडियन डॉमसाइल इंडियन नैशनल नेवर केम टो पाकिस्तान, नटिंग वो क्या करते कि उस जमाने में जो हमारे नैशनल सेक्रिटी एडवाइजर थे, जनल दुरानी साथ वो तो कैप दिये को पाकिसानी नैशनल है, तो हम क्या करते फिर? अब मतलब वोजी तो मैं आपके गजाईश कर रहा हूँ कि इन एवरी केस, एक्सेप्ट पुलवामा, मुसलसल जो रहा है, वो हमारी अपीजमेंट रही, वी नेवर क्वेशनेट, वी नेवर सेट कि जो तुम एविडेंट दे रहे हो, ये क्वेशनेबल है, अच्छा पठान कोर्ट के वाकिए के बाद मैं आपको बताओं, कि मैं ने अपनी हकोमत लिखा, कि हमने जो हमारे एक तरीका हो और के हम पहले कहते हैं, कि सबूत पेश की, ना, जी. सबूत वो पीश कर नहीं सकते हैं, क्योंकि फॉलस लाइग में सबूत कहां पेश करेंगे, उसके बाद हम कहते हैं कि जाइन इंवेस्टिकेशन करुआ लेते हैं वो भी भारत की हकूंबत यी मानती जाइन इंवेस्टिकेशन है सब मैं इसकी बात जो यह है कि जो आपको भी पता है कि हमारे हाँ पेंग आफ बहुत ज्यादा है आपके इंडियन पेरोल पे भी बहुत लोग हैं अमेरिका के पेरोल पे भी बहुत लोग अभी यह जो परसों वाकिया पेश आया नानकाना में यह कैसे हो सकता है कि जब के पाकिस्तान ओपन अप हो रहा है तो और ये जो करतारपूर कोरी रोर के लिए और उसके बाद जो पाकिस्तान की टोटल अप्रोच हो रही है तो और आज सिक मुसल्मानों का मैक्सिमम माउंट आप साथ दे रहे हैं इंडिया में इस सिडिजन एक्शन बिल के खलाफ तो हमने उनी से उनके साथी बतमीजी करनी थी और इस किसम की हरकत करनी थी मेरा हंडर्ड परसेंट यकीन है मिनिस में शरारत है भारत की जो अगर जो कुछ भी हुआ है थोड़ा बहुत कुछ लोगों ने इससे पैसा लगाया है और ये पैसे क्यूंके तरफ लगे रहते हैं तो ये आपको मैं जरवार आ रहा था आपको अभी थोड़ दिनों पहले आज और चार पांच मेहने पहले घर थीन भहत senior लोगों को सदाए हूई है ना वही ने दिशर ग्ल कुल विलकुल अपर से बिर्ग़गईर बिर्गईयर य। और बिर्गईर, और प्यर्द लोगईर क्या, Firing squad हुआ है, I am in the know that X number of people in the armed forces are under surveillance. If the number is X, then in the civilian sector is 100X. So ये एक बहुत बड़ा इशु है, एक बहुत बड़ा इशु है that needs to be that needs to be handled. और हमें इन सारी चीजों को इस point of view से देखना चाहिए. पिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, इससे वापस आते हैं, नाज़ी होता ये है कि जो हमारा दुश्मन है, और यकीन भारत हमारा दुश्मन है, उसने यहां पे millions and millions of dollar की investment में कर रछी है और लोगों को भी मालूम नहीं होता, वो किस के लिए िस्टे ribs करें हो रहे हैं. यहों नंकानल साहब में जो कुछ थोड़ा हम देख रहे हैं, यह जो लोग हैं, अनको भी मालूम नहीं कि कि किसके हाथों में इस्तेमाल हो रहे हैं तो ये एक प्रॉब्लम है हमारे हाँ अब हम आगे आते हैं तो पुलवामा और उड़ी को भी डिसकस करते हैं हमारे साथ रहे नादी दोबारा खुश्यामदीद अज़र डॉक्टर साथ मैंने तो भारत शायद नहीं जाना मुझे नहीं लिपा क्या आप नहीं भी जाना है अगर आप अप्लाय करेंगी भी तो वीज़ा भी आपको नहीं हुए लेकर ना मुझे मिलने वाला है मुझे पता है तो इसलिए हम हमें ना कुछ शौक है अब जाने का वहां पे तो हम खुल के बाद भी कर सकते हैं चुक्के बहुत से लोग इसलिए भी बात नहीं करते कि उन्होंने शायद भारत का विज़िट करना हो तो अपनी वो रेप्लोटेशन भी खराब नहीं करना चाते तो बुन्यादी तोर पे अब हम आते हैं थोड़ा बहुत उड़ी पे बात कर लेते हैं उड़ी पे देखिए ना इन्होंने तक्रीमन अपने उन्नेस जवान जो थे उनको मरवाया और फिर फोरण बगहर किसी तहकी के पागिससान पे इलजाम लगा दिया पागिससान एक हम इंटरनाशन इम्टिकेशन कर वा ले ए इसी तरह पुलॉमा में ऐसी तक्रीमन चवालेस लोग इन्होंने मरवाय अपने उर फर हमने इम्टिकेशन की बात की उन्होंने कोई नहीं का तो एक pattern क्या है ये जरा हमें बताईए ये बड़े मज़दार pattern है जैसे मैंने सबसे पहले हैज किया था कि एक तो जो लोग मरते हैं आल बिलॉंग टू लोवर कास्ट हिंदू कैटेगरी या मुसल्मान होते हैं अच्छा और ना अपर कास्ट हिंदू होते हैं ना investigation agencies इस्तमाल की हैं पहले एक agency को इस्तमाल किया उसे report जो मिली वो इतनी अच्छी नहीं थी तो उसको दूसरी को फिशिफ्ट कर दिया पर तीज़े चेशे साथ साथ different agencies ने हर case को investigate किया है छेच या साथ हर case के अंदर इन्होंने courts को इस्तमाल किया तां कि इनको अपनी मर्जी का judge ना मिल जाए और अपनी मर्जी का फैसला ना मिल जाए एवरी case जिस अच्छोता में सारे excuse के वो बरी कर दिया है अच्छो मैं वह या रहा हूँ कि उन्होंने हर case के अंदर ये भी हुआ है कि जिसको target किया उसको तो मरवा दिया और वह भी आम तोर पे lower caste हुआ या मुसल कि इन्वेसिगेशन हुई नहीं और the terrible part of it was as to how Pakistan was responding almost in appeasement almost as if we were जो आपने बताया है ये सारी चीज़ अगर आप पहली ही चीज़ पर रूख जाते हैं और ये कहते हैं कि ये तुम फजूल बात कर रहे हो पाकिस्तान नेवर डिडिट इट इस यॉर false flag और हम इसको साबित कर times of reference के मैंने तो उसको भी oppose किया लेकिन क्या करते है उसकी हकोमत बज़ेशन के देखे हम तो आपके साथ हिस्ता कॉपरेट करने के लिए तयार है लेकिन इसमें एक और भी बात है pattern में कि बड़े-बड़े iconic इसम की buildings वगरा भी इस्तेमाल होती है इसमें ताज होटेल हो गया इसमें पर्फार्ण कोर्ट का जो हुआ जी सिर्फ मुंबई में हुआ और उन्होंने कि वह किया पर पार्लिमेंट को तो कुछ नहीं हुआ था नसिंगा इड़ापन बाकि सारी चीजें एमी थी मतलब एर फोर्स बेस जो था उनका इसमें मगर कोई iconic तो नहीं था तो वह उ मेडिया वाज़ी रेडी कि यह होने वाला है और अब त्यारी करके आजाओं मंबई में भी यही हुआ पर्थान कोर्ट में भी सारी यह पार्लिमेंट पे यही हो रहा था और मतलब हर केस में यह भी स्टैंडर्ड हुआ है तो वी वी नीड तो अंडर्स्टैंड इंडिया फिर हम यहां पर ट्राइल भी शुरू कर देते हैं मंबया देखे ना अट्राइल कितने अर्से से चल रहा है बेमकसद तरीके से और हमारे एक प्राइम मिनिस्टर तो यह भी कह दिया था कि I am very unhappy 2018 में यह जब डॉन लीग सुई थी ती जब डॉन लीग सुई थी ती यहां How far can you go? 엔 сам पेहले क्यों नहीं हो सकता था हमारी हकूमत क्यों नहीं करते हूँ यह सारे facts & fingers तो न'के पास हैं यह चीजे Pbenhsar is कहने मेरी bluntly मैं जह बात कहाता हूँ कि हमारी एक तो नियत में फटूर होता है, there is no will to do it. अभी इसकोद ये भी देख लीजिए, कि कश्मीर का मामदा चल रहा है, और जिस्टिसन एक्शन वेड़ा है, कितने सारे WhatsApps आए हैं, कि Indian Ambitisians के अंदर, बकाईदर डिस्कुशन हो रही हैं कि ये जो कश्मीर में हुआ है, और कश्मीर में हमें इसराहिल से क्या सबख लेना चाहिए, वगर आपने भी देखा जो रही का में हुआ है. But what has happened to my diplomacy, and what is happening to my diplomacy? हमें उनका एक बंदा मिलता है, कमार्डनर कुल बुशन जा दे, वो ऐसा लड़क गया है, मतलग उसको तो फांसी पे चड़ा देना चाहिए था, अब तक वारर वाप I.C.J. आगया है बीज में मुसीबत, पहले अगर कर ले थे तो अच्छा नहीं था? Sir, मेरे ये ख्याल है, कि I.C.J. चलिए वो भी बात है, but उससे जो इतना information मिली है, जिससे मैं कुछ चीजों का मैं भी बात है, We are all privy to something. Some of these things. वो इतना dangerous है, वो इतना चीजे हैं, कि वो तो अब तक market में आजानी चाहिए थी, और खुल के बता देनी चाहिए थी, सारे पाक्सान को बता देनी चाहिए, सारे दुनिया को बता देनी चाहिए थी. I am quite regularly in contact with the army. I have been presenting my book on Bangladesh to all the army garrisons and to the training institution. I will take up this matter, कि भाई, जो कुल घोशन जादेव ने का है, इसको लिख लो और इसको आप issue कर दे. जो भी देखे, ICJ ने भी जो कहा है, कि review करें, effective जल्दी करें, और उसको खत्म करें मामले को, और उसको रखखाएं हजरत को, ताकि ये जो एक मामला है, दुनिया को पता तो चले, कि भारत हमारे साथ कर क्या रहा है, जमुर कश्वीर में क्या कर रहा है, तो हमारा जो पूरा एक माहौर, चाहिद हम बड़े अच्छे लोग है, डॉक्टर साथ, रख रखाओ वाले लोग हैं, मुरवत वाले लोग हैं, यागर उसके साथ क्या मुरवत रखेंगे, जो आपके साथ रोजाना बे मुरवती करते करेंगे हैं, शायद यही है, कि हमारा दू भी जो है वो भी हमसे हमारे इसी मुरवत का हमसे हमारा Advantage लेता है हमारा जो Enemy है क्या किया जाए है सर हमें अपने attitude बदाना पाँ तो वे फॉर्वर्वर्ड क्या है आपके ख्याल में मेरे ख्याल में the way forward is that my country needs to know Pakistan needs to know कि Hindustan क्या है और हमारे ये दोस्त मुमालिग जो काल ये जो अभी अभी जो मुशाहिद अला साब ने अभी सेनेटर मुशाहिद ने जो कहा कि सारे जूटर्स ने the mother of you-tons taken and not participating in the KL summit इस किसम के जो हमारे अंदाता है और जो ने अपने अंदाता खुदा बनाए वे हैं we need to get out of this situation and actually stand on our own feet we forget the fact that we are a nuclear power we forget the fact that we have one of the finest fighting forces in the world which is battle-hardened and so on and so forth I think we need to change our stat and ये जो मेरी सारी काविश हुई है पहले बंगलादेश के बारे में लिखा फिर इंडिया अपार्टाइट स्टेट के बारे में लिखा पर ये लिखा कि मैं किसी तरीके से अपनी कौम को जगा लूँ कि तुम इतने खराब नहीं हो कौम तो शायद जाज रही है हमारी जो सियासी कियादती लीडरान है वो कोई शायद अभी तक इस जौम में है कि भारत के साथ हमारे तालुकात अच्छे हो सकते हैं नहीं हो सकते हैं मैं सर्अमन की आशा के प्रोग्राम में भी इन्वाल रहा हूँ और उसको भी देखता रहा हूँ सौ दफाव मैं हिंदोस्तान गया हूँ लाज पाइं कब गए थे अप तोस तू थाउजन अन ट्वेल बस वो लास टाइम ही था अप नहीं उसके बाद मेरे दिल भर चुका था मेरी तरह मैंने उस मगर एक और और काम किया तो बाद कि मैं तो सारा टेक्शियू में फिरता रहा पुट आउन जीन्स और चेक्शियू नुगे वो बहुका ने मिला तो बहुत सारे टेक्शियू ड्राइवरों से दोस्तिया है तो बहुत कुछ इंफर्मेशन वहां से खुद ही आ जाती है तो जो मामलाथ वहां चल रहे हैं जो हमें पिछली प्रोग्राम में भी बात कही थी कि अब मुस्लमानों का गतले आम शुरू होने वाला है इडिस्ट अमैटर ओप्रोग्राम लेकिन वहां साथ कहते हैं कि पाकिस्तान अपना ख्यार रखे हैं हमारे मुस्लमानों के बारे में बात ना करे ये भी एक डालेमा है बालर वो नहरू ल्याकत पैक्ट जो 1950 का लोग उसको भूल जाते हैं डॉर्ट साथ, I am grateful to you as always तो नाज़ीन आज के बन्यादी मकस्दी था कि इस किताब का तारुफ करवाया जा चीदा चीदा जो नुकात हैं वो आपके सामने पेश किये जाएं किताब अन करीब लाँच हो जाएगी तो आपसे दर्खास है कि आप इस किताब को खरीदिए और इसको पढ़िए और ताकि जो भारत का मकरूच यह रहा है वो आपके सामने आ जाए दूसी तरफ हम अपनी हकूमत से भी यह तवक्व रखते हैं जिसकी मुझे तो कोई जिस्टिफिकेशन नजर नहीं आती यह आज सफ़ते का वादे प्रोड़ाम का आखरी शो था इंशानला अगले हफ़ते आपसे मुलकात होगी अपना खिया रखिये पाकिस्तान जिन्दबाद झाल